इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक। जैसा कि आप सब जानते हैं कि लद्दाख में भारत और चीन की सेनाएं आमने सामने डटी हुई हैं। आज के एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूं कि लद्दाख में अगर दोनों देशों की एयरफोर्स आमने सामने आ जाएं, टकरा जाएं, उन दोनों के बीच जंग हो जाए तो कौन किस पर भारी पड़ेगा। दोस्तों, मैं आपको यहां पर बता दूं कि दोनों देशों की एयरफोर्स की तुलना सिर्फ लद्दाख कॉन्फ्लिक्ट को ध्यान में रखकर कर रहा हूं। ये दोनों देशों की ओवरऑल एयरफोर्स का कंपैरिजन नहीं है। इसमें हम लद्दाख इलाके में मौजूद दोनों देशों के fighter jets, helicopters, air assets और उनकी कमजोरियां क्या हैं, उनकी मजबूतियां क्या हैं, इनकी एनालिसिस करने वाले हैं। तो सबसे पहले भारत और चीन के एयरफोर्स की कमांड स्ट्रक्चर को मोटा-मोटी समझ लेते हैं।
भारतीय वायुसेना के सात कमांड्स हैं: western, eastern, central, south western, southern, training और मेंटेनेंस। एक्टिव ड्यूटी फोर्स की संख्या है करीब एक लाख चालीस हजार। चीन की डिफेंस फोर्सेस पांच कमांड्स में काम करती हैं: ईस्टर्न, साउदर्न, वेस्टर्न, नॉर्दर्न और central theatre command. Active duty force की संख्या चीनी एयरफोर्स में करीब तीन लाख तीस हजार की है। लद्दाख में जहां दोनों देशों के बीच विवाद हुआ है, वो वेस्टर्न थिएटर कमांड के अंडर आता है। चीनी एयरफोर्स दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एयरफोर्स है, जबकि भारत चौथे नंबर पर है। चीनी एयरफोर्स के पास करीब 2000 फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं, जबकि भारत के पास लड़ाकू विमानों की संख्या करीब 900 है। यानी चीन के पास भारत से करीब दो गुना ज्यादा लड़ाकू विमान हैं।
आपको लग रहा होगा कि चीनी एयरफोर्स भारतीय एयरफोर्स से बहुत अच्छी है, बहुत आगे है, लेकिन जब आप इनकी डीप डिटेलिंग में जाएंगे तो आपको एहसास हो जाएगा कि जैसा अमूमन चीनी सामान ऊपर से दिखने में तो अच्छा लगता है, लेकिन जब आप उसे भीतर से जानते हैं तो वो बेकार निकलता है। ठीक उसी तरह इनकी एयरफोर्स भी बाहर से दिखने में बहुत अच्छी लगती है, बहुत बड़ी लगती है, लेकिन अंदर में मामला मेड इन चाइना वाला ही है। कैसे, मैं आपको बताता हूं।
दोनों देशों का क्षेत्रफल एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसे देखा जाना बेहद जरूरी है। चीन भारत से करीब तीन गुना बड़ा देश है। भारत का क्षेत्रफल करीब बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर है। वहीं चीन का क्षेत्रफल करीब पिचानवे लाख छियानवे हजार नौ सौ साठ स्क्वायर किलोमीटर है। तो जाहिर सी बात है, चीन को अपने हवाई इलाके की सुरक्षा के लिए ज्यादा विमान चाहिए। दोनों देशों के फाइटर जेट्स की संख्या को अगर इसके क्षेत्रफल से डिवाइड करें तो यह पता चलेगा कि एक फाइटर जेट के ऊपर कितने बड़े इलाके की सुरक्षा की जिम्मेदारी है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, चीन का क्षेत्रफल करीब छियानवे लाख स्क्वायर किलोमीटर है लड़ाकू जहाज 2000 हैं तो चीन में एक फाइटर जेट के पास करीब 4800 स्क्वायर किलोमीटर की सुरक्षा का जिम्मा है। वहीं भारत का क्षेत्रफल करीब 33 लाख स्क्वायर किलोमीटर है। लड़ाकू जहाज 900 हैं तो भारत में एक फाइटर जेट के पास करीब 3666 स्क्वायर किलोमीटर की सुरक्षा का जिम्मा है।
इसका मतलब यह हुआ कि चीनी एयरफोर्स पर बड़ा दबाव है, क्योंकि उसे एक बड़े इलाके की कम विमानों में सुरक्षा करनी है। चीन की दिक्कत यह भी है कि वो अपनी एयरफोर्स की जो पूरी ताकत है वो तिब्बत की तरफ नहीं ट्रांसफर कर सकता, क्योंकि उसे और भी कई बड़े मोर्चे संभालने हैं। लेकिन जिन एयरक्राफ्ट्स को उसने इधर तैनात किया है उनसे टक्कर लेने के लिए भारत की तैयारी क्या है, यह मैं आपको बताता हूं।
लद्दाख इलाके में चीनी एयरफोर्स मुख्य रूप से J ten, J eleven, J sixteen, Sukhoi thirty, Sukhoi twenty seven jets को ऑपरेट कर रही है। वहीं भारत इस इलाके में राफेल, सुखोई 30, मिग 29 और जगुआर को ऑपरेट कर रहा है, जो कि ऑल वेदर फाइटर जेट्स हैं। इसके अलावा चीन के तथाकथित फिफ्थ जनरेशन जे ट्वेंटी को भी देखा गया है, लेकिन ये कितना कारगर है ये अभी तक साबित नहीं हो पाया है, क्योंकि दुनिया को इसकी बेहद कम जानकारी है। Head to head fighter jets की बात करें तो चीन के जे टेन, जे इलेवन और सुखोई ट्वेंटी सेवन राफेल के सामने पुराने हैं और टिक नहीं पाएंगे। चीनी सुखोई टक्कर दे सकता है, लेकिन वो भी राफेल की advance avionics, semi stealth mode और लॉन्ग रेंज मेटियोर और मीका जैसे बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइलों के आगे ज्यादा टिक नहीं पाएगा। राफेल के साथ भारतीय सुखोई 30 भी लद्दाख में मौजूद है, तो आप समझ सकते हैं कि राफेल और सुखोई 30 की जोड़ी के आगे चीनी जेट्स पानी भरते हुए नजर आएंगे। साथ ही सुखोई पर लगे ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल के बारे में चीन को अच्छी तरह पता है। आपको याद होगा air chief marshal R K S Bhadauria बता चुके हैं कि सुखोई पर लगी BrahMos supersonic cruise missile Malacca से हॉर्न ऑफ अफ्रीका तक हमला करने में सक्षम है।
चीन को एक और बात नहीं भूलनी चाहिए कि तिब्बत का इलाका हाई अल्टीट्यूड वॉर जोन है, यानी बेहद ऊंचाई वाला युद्ध क्षेत्र है। मौसम बहुत खराब रहता है और ऑक्सीजन की कमी रहती है, जिससे विमानों को इतनी ऊंचाई पर उड़ाने में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन इंडियन एयरफोर्स ऐसे खराब हालातों में भी चीनी एयरफोर्स से बेहतर है। भारत अपने आधुनिक विमानों की वजह से क्यों चीनी एयरफोर्स पर भारी है, यह जानना बेहद जरूरी है।
भारतीय एयरफोर्स के fighter jets Rafale, MiG 29, Sukhoi 30, Jaguar लगातार लद्दाख के आसमान में कैप मिशंस यानी कि कॉम्बैट एयर पेट्रोलिंग कर रहे हैं। ये सभी ऑल वेदर जेट्स हैं, यानी मौसम कितना भी खराब क्यों न रहे ये अपने मिशन पर भेजे जा सकते हैं। जबकि चीन के सुखोई 30 और जे टेन ही ऐसे विमान हैं जिनमें ऑल वेदर कैपेबिलिटी है। इसकी पुष्टि अमेरिका के हार्वर्ड कैनेडी स्कूल के Belfer Center for Science and International Affairs की रिपोर्ट में भी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि चीन के विमानों को 50% कम फ्यूल और पेलोड के साथ तिब्बत में उड़ान भरना पड़ेगा।
और सबसे बड़ी बात, इंडियन एयरफोर्स के पायलट्स को हाई एल्टीट्यूड कॉम्बैट मिशन में जबरदस्त अनुभव प्राप्त है।
जबकि चीनी एयरफोर्स पायलट्स के पास यह अनुभव बेहद कम है। यानी भारतीय फाइटर जेट के पायलट अपने अनुभव की वजह से इस इलाके में एयर डोमिनेंस को कायम रख सकते हैं।
वहीं लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए इंडियन एयरफोर्स के Chinook helicopters, C seventeen Globemaster, C one thirty J Hercules जैसे अति आधुनिक विमान अपना काम कर रहे हैं। जंग के दौरान इनके जरिए बेहद तेजी से हथियार, उपकरण और दूसरी चीजें पहुंचाई जा सकती हैं। इनके बराबर का कोई भी जहाज चीनी एयरफोर्स के पास नहीं है। ट्रांसपोर्ट के मामले में चीनी एयरफोर्स अभी भी पुराने विमानों का इस्तेमाल कर रही है, जिनके ऑपरेशंस ऐसे इलाके में बहुत सीमित हो जाते हैं। इसके अलावा अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर्स को आपने लद्दाख में देख लिया होगा। इसकी टक्कर का भी कोई अटैक हेलीकॉप्टर चीनी एयरफोर्स के पास नहीं है। यानी यहां पर भारतीय वायुसेना हर लिहाज से चीन पर भारी है, क्योंकि जितने भी भारतीय एयरक्राफ्ट्स मैंने आपको यहां पर गिनाए हैं वो सब के सब बैटल प्रूवन हैं, यानी दुनिया की बड़ी-बड़ी लड़ाइयों में ये दिखा चुके हैं कि ये किस कदर दुश्मन को बेबस कर देते हैं।
इसके अलावा भारतीय वायुसेना के पास एक बहुत बड़ी एज है, एलएसी के करीब एयर बेसेस का होना। बासठ की जंग के बाद से ही भारतीय एयरफोर्स ने इस दिशा में बहुत ज्यादा काम किया है। उसका फायदा आज चीन के खिलाफ हमें मिल रहा है। कैसे, ये समझिए।
इसे आसान तरीके से समझाने के लिए मैं ग्रुप कैप्टन रविंदर सिंह चटवाल की लिखी किताब the Chinese air threat understanding the reality के कुछ हिस्सों का जिक्र करूंगा। ग्रुप कैप्टन रविंदर सिंह चटवाल साल 2004 में एयरफोर्स से रिटायर हुए। दिल्ली के centre for air power studies में सीनियर फेलो भी रह चुके हैं। इन्होंने अपनी किताब में चीन और भारत की एयरफोर्स की बेहद शानदार डिटेलिंग की है। ग्रुप कैप्टन चटवाल के मुताबिक भारत के पास एलएसी के करीब एयर बेसेस और एडवांस्ड लैंडिंग ग्राउंड्स होने का बहुत बड़ा एडवांटेज है। अगर आप नक्शे पर भारतीय एयरफोर्स की कवरेज और डिप्लॉयमेंट देखेंगे तो समझ आ जाएगा कि ऐसा क्यों है। देखिए, नक्शे पर आपको नॉर्दर्न कमांड और सेंट्रल कमांड नजर आ रहे हैं। जम्मू कश्मीर से लेकर यूपी तक आपको एयर बेसेस नजर आ रहे हैं। ठीक ऐसा ही ईस्टर्न कमांड में भी है। यहां आप देख सकते हैं एलएसी के करीब नॉर्थ ईस्ट में मौजूद एयर बेसेस को, यानी एलएसी पर जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक एयरफोर्स की परमानेंट डिप्लॉयमेंट है। अब आते हैं चीन पर। एलएसी पर चीन के पास सिर्फ 5 मेन एयरफील्ड्स हैं। तिब्बत में कोंका डेजोंग, हॉपिंग, पैंगटा, लिंजी और गारगुंसा। वहीं शिनजियांग में होटन और काशगर एयरबेस है। यानी जंग की स्थिति में यही 7 एयरबेस चीन इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन यहां पर एक बहुत बड़ा पेच है। किसी भी फाइटर एयरक्राफ्ट ऑपरेशंस के लिए यह जरूरी है कि सारे एयरफील्ड्स एक दूसरे को सपोर्ट करें, यानी एयरफील्ड कोई भी हो उसके 100 से 200 किलोमीटर के दायरे में दूसरा एयरफील्ड होना ही चाहिए, क्योंकि अगर हालात ऐसे बन जाते हैं कि जिस एयरफील्ड से विमान ने उड़ान भरी वो वापस लैंड होने लायक नहीं रहे, तो करीब में उसका दूसरा विकल्प होना ही चाहिए। भारतीय वायुसेना के पास जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक यह विकल्प मौजूद है, लेकिन चीन के पास ऐसा नहीं है। शिनजियांग सेक्टर की बात करें तो यहां पर होटन और काशगर एयरबेस हैं। दोनों के बीच की दूरी साढ़े चार सौ किलोमीटर से भी ज्यादा है। होटन से गारगुंसा की दूरी साढ़े पांच सौ किलोमीटर है, यानी टेक्निकली चीन के ये सभी एयरबेसेस म्यूचुअली एक दूसरे को सपोर्ट नहीं करते। वेस्टर्न तिब्बत में मौजूद एक एयरफील्ड गारगुंसा को अगर भारतीय वायुसेना ने तबाह कर दिया तो होटन और उसके करीबी एयरफील्ड हॉपिंग के बीच की दूरी 1500 किलोमीटर से भी ज्यादा हो जाएगी। इसका मतलब यह हुआ कि दोनों ही एयरफील्ड से उड़े फाइटर जेट्स अपने अपने एयरफील्ड्स पर ही डिपेंड रहेंगे और अगर इन एयरफील्ड्स पर अटैक हुआ तो दूसरे से सपोर्ट मिलना बेहद मुश्किल है, क्योंकि एक तो दूरी बहुत ज्यादा होगी, दूसरा बेहद ऊंचाई में ऐसे मौसम में फ्लाई करना नामुमकिन है।
चीनी एयरफोर्स की एक बड़ी दिक्कत अपने फाइटर जेट्स के डिप्लॉयमेंट को लेकर भी है। चीन अगर चाहे भी तो युद्ध की स्थिति में वो अपने सारे फाइटर जेट्स यहां पर तैनात नहीं कर सकता, क्योंकि जितनी ज्यादा जहाजों की तैनाती होगी उतनी ही ज्यादा जगह की भी जरूरत पड़ेगी और तिब्बत में चीनी एयरफोर्स के पास बहुत कम जगह है।
फिलहाल लद्दाख में जहां पर विवाद चल रहा है उसके आसपास चीन के सिर्फ तीन एयरबेस ही हैं। सबसे करीब गारगुंसा है जो कि करीब दस हजार फीट की ऊंचाई पर है। यहां चीनी एयरफोर्स 20 से 30 जहाज डिप्लॉय कर सकती है। होटन लद्दाख से करीब साढ़े तीन सौ किलोमीटर दूर है, जहां पर 50 से 60 जहाजों को रखा जा सकता है। काशगर एयरबेस करीब 600 किलोमीटर दूर है, यहां पर 25 से 35 जहाजों को तैनात किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो 100 से 125 जहाज ही चीन लद्दाख के करीब तैनात कर सकता है, जबकि भारतीय वायुसेना के पास यहां पर जबरदस्त एज है। लद्दाख के साढ़े तीन सौ किलोमीटर के दायरे में करीब 10 से ज्यादा एयरबेस हैं। यहां पर मैं एएलजी यानी कि एडवांस लैंडिंग ग्राउंड्स की बात नहीं कर रहा हूं, एयर बेसेस की बात कर रहा हूं। तो आसपास करीब 10 से ज्यादा एयरबेस हैं लद्दाख के, जहां पर 250 से ज्यादा विमानों की तैनाती हो सकती है। यानी जंग की सूरत में चीनी एयरफोर्स आउटनंबर्ड हो जाएगी। उसके विमानों से करीब दो गुने विमानों के साथ भारतीय वायुसेना की स्थिति काफी मजबूत होगी।
लेकिन ऐसा भी नहीं है कि भारतीय वायुसेना यहां हर फील्ड में चीनी वायुसेना पर भारी है। उनकी कुछ मजबूतियां भी हैं जहां पर हम कमजोर हैं और युद्ध के हालातों में इनका रोल भी बेहद अहम होता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि चीन कहां पर मजबूत है और हम कहां पर कमजोर हैं।
चीनी एयरफोर्स के पास लॉन्ग रेंज बॉम्बर फ्लीट है, जहां भारतीय वायुसेना उतनी मजबूत नहीं है। हालांकि मिराज और जगुआर डीप पेनिट्रेटिंग जेट्स के जरिए भारतीय वायुसेना बॉम्बिंग कर सकती है, लेकिन तब भी यहां पर चीन भारी नजर आता है। यानी भारतीय वायुसेना ने भी वॉर प्लान बनाते हुए इस बात का ध्यान जरूर रखा होगा कि उनके बॉम्बर्स से कैसे डील करना है। यही नहीं, भारतीय वायुसेना अर्ली वार्निंग रडार के मामले में भी चीन के आगे कमजोर है। चीनी एयरफोर्स इस वक्त करीब बीस अवॉक्स इस्तेमाल कर रही है, जबकि Indian AirForce के पास सिर्फ पांच अवॉक्स हैं। एरियल एंगेजमेंट के वक्त अवाक्स की निर्णायक भूमिका होती है, क्योंकि इनके होने से दुश्मन को डिटेक्ट करना, ट्रैक करना और खतरे पर टारगेट करने की क्षमता कई गुना बढ़ जाती है। चीनी एयरफोर्स इस वक्त के जे टू थाउजेंड, के जे टू हंड्रेड और के जे फाइव हंड्रेड अवॉक्स का इस्तेमाल कर रही है। वहीं भारतीय वायुसेना डीआरडीओ के नेत्रा और इसराइल से लिए फाल्कन को मिलाकर कुल पांच अवॉक्स ही ऑपरेट कर रही है। तो यहां भी जरूरत इंडियन एयरफोर्स को फौरन और ज्यादा अवॉक्स से लैस करने की है और यह ज्यादा अहम हो जाता है जब हालात टू फ्रंट वॉर के हों। इसके अलावा हम अटैक यूएवी के मामले में भी कमजोर हैं, जबकि चीन के पास इनके कई स्क्वाड्रन हैं। हालांकि भारत की तरफ से भी अटैक यूएवी पर काम किया जा रहा है, लेकिन मौजूदा स्पीड को देखते हुए इसे चीन से मैच कर पाना बेहद मुश्किल है। मेरे हिसाब से अटैक यूएवी को इमरजेंसी खरीद में लेना चाहिए, जिससे युद्ध की स्थिति में ये भारतीय वायुसेना के काम आ सके। दोस्तों, तो कुल मिलाकर हम लद्दाख इलाके में फाइटर जेट्स के मामले में चीन से बेहतर हैं, अटैक हेलीकॉप्टर्स के मामले में बेहतर हैं, रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम में चीन मीलों दूर पीछे है, एयर बेसेस और लॉजिस्टिक्स के मामले में चीनी एयरफोर्स हमारे सामने कहीं नहीं टिकती, हाई एल्टीट्यूड एरियल एंगेजमेंट में हमारे पायलट चीनी पायलटों से कहीं आगे हैं।
दोस्तों, इस पूरी एनालिसिस से आपको अंदाजा लग गया होगा कि चीन भी ये बात अच्छी तरह से समझता है कि भारतीय एयरफोर्स से लद्दाख वाले इलाके में टकराना इतना आसान नहीं है, क्योंकि चीन को पता है कि लद्दाख के इलाके में इंडियन एयरफोर्स उस पर भारी है। और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बासठ की लड़ाई के बाद से भारत ने चीन को ध्यान में रखते हुए अपनी बैटल स्ट्रेटेजी बनाई और उसी का नतीजा है कि लद्दाख में चीन चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि वो जानता है कि इस बार भारतीय एयरफोर्स उसकी एयरफोर्स के सामने सबसे बड़ी दीवार बनकर खड़ी है, और सिर्फ एयरफोर्स के सामने नहीं बल्कि उसकी आर्मी के सामने भी। और यह दीवार बासठ की लड़ाई में नहीं थी। दोस्तों, उम्मीद है आपको Defence Detective का यह वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया है ये वीडियो तो इसे शेयर करने में और लाइक करने में जरा भी कंजूसी ना बरतें, क्योंकि मेरा जो मकसद है वो है देश तक सही जानकारी और सटीक जानकारी पहुंचाना, और यही काम मैं अपने वीडियोस के जरिए करता हूं। तो जल्दी ही एक और वीडियो के साथ हाजिर होता हूं, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।